ये हम लेके आए हैं आपके सामने Hakik, जिसको इंग्लिश में अगेट भी बोलते हैं। ये अलग अलग रंगों में आता है और ये सुलेमानी Hakik है। Hakik में भी टाइप होते हैं और ये सुलेमानी Hakik है। इसको योद्धाओं का नग भी कहा जाता है। बहुत नाम आपने सुना होगा। इंग्लिश में इसको अगेट बोलते हैं, क्योंकि जिस वर्ड से इसकी उत्पत्ति हुई है उस वर्ड की वजह से इसको अगेट हम बोलते हैं। प्रॉपर काला भी आप, काले जैसा भी आपको दिख सकता है और लाइनिंग वाला भी दिख सकता है। पहचान करने के लिए मैं आपको कुछ तरीके आपको इसके बता सकता हूँ। इसको पहचान करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो मेरे पास इसका इस समय नकली वाला वो अवेलेबल नहीं है, मुझे पता नहीं कहाँ मिलेगा। तो मैंने वैसे ये आसानी से आपको ठीक भी मिल जाता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन किसी प्रतिष्ठित दुकान से ही आप लेंगे तो ही ठीक मिलेगा। ऐसे में हो सकता है गलत भी आपको मिल जाए। जब आप इसे लाइट पास कराएंगे, मैं आपको एक वीडियो में दिखाऊंगा इसकी टेस्टिंग की वीडियो, जिससे आप इसको थोड़ा पता कर सकते हैं कि ये ओरिजिनल है कि नहीं। और ये जो है ईरानी Hakik है, ईरान से आया है ये। इसमें जो है एक टाइप और भी आता है जो कि है आपका ये वाला, ये भी Hakik है, पर ये जो है ये यमन का है, यमनी Hakik इसको हम बोलते हैं। यमन से आता है ये। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है जहाँ तक हमने जानकारी उठाई है। जैसे ये सेमी प्रीशियस स्टोन्स है और ये कई सारे स्टोन्स का जो है आपका सब्स्टिट्यूट के रूप में भी लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। जैसे आम तौर पे जो आप रत्न पहनते हैं, जैसे नीलम पन्ना, तो वो अगर सूट ना करे तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ऐसा होता है, हमारे पास इसके कई सारे हमने इसके बारे में स्टडी कराया तो हमने पाया है कि ऐसा होता है। तो लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा नहीं होते हैं ऐसे कुछ, तो Hakik कोई भी पहन सकता है। तो ये लेकिन Hakik का मैं आपको टाइप बता रहा हूँ, ये यमनी Hakik है और ये वाला ईरानी Hakik है, सुलेमानी ईरानी Hakik है ये। आज के लिए वीडियो के लिए इतना ही। राधे राधे, जय महादेव।